Hello friends and welcome back to Motor Redefined. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अरिंदम घोष और एक बार फिर मैं आप लोगों के लिए एक ज़बरदस्त कंपैरिजन के साथ हाजिर हूं। आज हम लोग दोस्तों दो सिबलिंग को कंपेयर करेंगे। सामने आप लोग देख पा रहे हैं बाएं साइड पर खड़ी है 2024 Bajaj Pulsar N160 Dual Channel ABS without DTSi वाली वर्जन, जिसको आज हम लोग कंपेयर करेंगे विद 2024 Bajaj Pulsar NS160। दोनों ही 160 सीसी की नेकेड सेगमेंट में आ रही है। तो एक कॉमन से डाउट बने कि खरीदना मेरे लिए कौन सा सही हो सकता है। तो यही जो डाउट है दोस्तों आज मैं आप लोग की दूर करूंगा, बताऊंगा चीज़ें आप लोगों को दोनों बाइक में मिल क्या रही है, प्राइस आपको कौन से बाइक के लिए कितना पे करना होगा, फीचर स्पेसिफिकेशन, माइलेज आप दोनों ही बाइक में क्या क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ताकि क्लियर आइडिया बन जाए कि आप लोगों को खरीदना कौन सा बाइक है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले very special thanks to Rolta Bajaj Baguiati Kolkata for providing me these bikes, ताकि मैं आप लोगों तक एक कंपैरिजन पहुंचा सकूं। वेस्ट बंगाल के हावड़ा हुगली कोलकाता में अगर आप रहते हैं, कोई भी आप बजाज की प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, शोरूम पर कॉन्टैक्ट बिल्कुल कर सकते हैं। डिटेल्स अभी आपको आपकी स्क्रीन पर दिख गई होगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और शुरुआत दोस्तों हर वीडियो की तरह की के साथ करेंगे। अगर आप लोग यहाँ पर N160 में देख रहे हैं तो की आप लोगों को नॉर्मल ही मिली है, लेकिन की जो आप लोगों को थोड़ी सी लंबी यहाँ पर देखने को मिलेगी। बाकी ये फोकस अभी नहीं हो पा रही है सही से। और अगर आप लोग NS में आ रहे हैं दोस्तों तो की आप लोगों को थोड़ा सा छोटा मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर भी आप देख सकते हैं नॉर्मल से ही की आप लोगों को मिल रहा है, ठीक है। तो वेव की दोस्तों दोनों ही बाइक में आप लोगों को नहीं मिल रहा है। बाकी आप लोगों का अगर वेव की देखना था इस बाइक में तो बिल्कुल नीचे आप कमेंट कीजिएगा ताकि बजाज तक की बात पहुंच सके। और दोस्तों अब फ्रंट जो व्यू है ना, सबसे पहले उसको हम लोग यहाँ पर कंपेयर करेंगे। शुरुआत करते हैं विद N160, क्योंकि यहाँ पर थोड़ी सी एडवांस चीज़ आपको मिलेगी। अगर आप की यहाँ पर ऑन करते हैं दोस्तों, फायदा आप लोगों को नहीं दिखेगा तब तक जब तक आप इसकी यहाँ पर इग्निशन को ऑन नहीं करते हैं। जैसे आप लोग इसकी यहाँ पर इग्निशन को ऑन कर रहे हैं, यहाँ पर ये जो आप लोगों को डुअल यहाँ पर जो एलईडी डीआरएल है ये आप लोगों को जलता हुआ दिखेगा। और अगर आप यहाँ पर ये यहाँ पर आप अगर ये प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प को जो कि बाई फंक्शनल है इसको अगर आप ऑन करना चाहते हैं तो वो मैंने बटन आपको दिखाया है। और यहीं से दोस्तों आप लोग हाई बीम लो बीम को भी कुछ इस तरीके से ऑपरेट कर पाएंगे। बाकी यहाँ पर जो पास लैम्प का स्विच है वो आपको यहाँ पर देखने में मिल जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग इसको यहाँ पर करते हैं बंद। बाकी अगर आप देख रहे हैं तो टर्न सिग्नल जो है यहाँ पर भी आप लोगों को बल्ब की ही मिल रही है, ठीक है। और अब दोस्तों अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर NS में बताऊँ तो सीधा सा बात है भाई, यहाँ पर आप लोगों को कंप्लीट एलईडी मिल रहा था, यहाँ पर आप लोगों को कंप्लीट हैलोजन का सेटअप देखने को मिल रहा है। एक बार जो की है अगर उसको आप ऑन करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी आपको फ़र्क समझ में नहीं आ रहा है तब तक जब तक आप इसकी इग्निशन को ऑन नहीं कर रहे हैं। जैसे आप इसकी इग्निशन को ऑन करते हैं, कंप्लीट हैलोजन हेडलैम्प का जो सेटअप है वो आपको जलता हुआ यहाँ पर दिखेगा। और, और पास लैम्प का स्विच भी दोस्तों आप लोगों को कुछ इसी तरीके से यहाँ पर जो है बिल्कुल देखने में मिल जाएगा। दोस्तों इसको हम लोग यहाँ पर कर देते हैं बंद। बाकी अगर आप लोग यहाँ पर दोनों में ही ये टर्न सिग्नल देख रहे हैं दोस्तों तो शेप में आप लोगों को थोड़ी सी डिफरेंस समझ में आएगी, लेकिन दोनों में ही आप लोगों को यहाँ पर बल्ब जो टर्न इंडिकेटर्स है ये यहाँ पर देखने में मिल रहा है। बाकी अगर आप लोग यहाँ पर नंबर प्लेट लगाने की जगह देख रहे हैं तो NS में ये नीचे लगाया गया है हेडलैम्प के, लेकिन एन में आप लोगों को ऑन हेडलैम्प ही ये देखने में मिल जाएगा। बाकी दोनों में से इस फ्रंट जो लुक है किसकी आप लोगों को ज़्यादा बेहतरीन या अग्रेसिव लगती है, बिल्कुल आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं।
अब अगर आप लोग दोस्त दोनों की मडगार्ड देखते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर एन में आप लोग को डुअल फ्लैप के साथ ये मिल रही है फाइबर की। यहाँ पर आप लोगों को नॉर्मल सी मिल रही है, लेकिन यहाँ पर आप लोगों को फेक कार्बन फाइबर फिनिश के साथ ही मिल रहा है, ठीक है। बाकी दोनों में ही क्वालिटी आपको अच्छी देखने में मिलेगी। अब बात करते हैं दोस्तों टायर के बारे में। दोनों में ही आप लोगों को हंड्रेड बाई एटी सेक्शन की जो टायर है ये यहाँ पर बिल्कुल देखने में मिल रहा है। इनफैक्ट अगर आप यहाँ पर एलॉय व्हील्स भी देख रहे हैं तो दोनों में ही आप लोग को डिजाइन वाइज काफ़ी सिमिलर चीज़ जो है ये यहाँ पर देखने में मिल जाएगी, ठीक है। दोनों में ही सेवनटीन इंचेस की एलॉय व्हील है। और अब अगर आप दोस्तों सेफ्टी देख रहे हैं तो दोनों ही बाइक में आप लोगों को Dual Channel ABS का जो ऑप्शन है ये यहाँ पर देखने में मिल रहा है, ठीक है। सिंगल चैनल एबीएस का ऑप्शन दोनों ही बाइक में अभी आपको नहीं मिलेगा। अब दोस्तों अगर आप ब्रेकिंग देख रहे हैं तो चाहे आप यहाँ पर एन एस देख रहे हो, चाहे आप यहाँ पर ये एन देख रहे हो, दोनों में आप लोगों को सेम थ्री हंड्रेड एम एम की जो बड़ी सी जो डिस्क है यहाँ पर ये देखने को मिलेगा विद ब्रेमिका की कैलिपर। सेम चीज़ आप लोगों को यहाँ पर एन एस में भी बिल्कुल देखने में मिल जाएगी। अब उसके अलावा दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पर सस्पेंशन देख रहे हैं तो यहाँ पर खासा डिफरेंस है, क्योंकि एन वन सिक्सटी में आप लोगों को यहाँ पर ये टेलीस्कोपिक फोक देखने को मिलेगा जो कि थर्टी सेवन एम एम की है, लेकिन जब आप यहाँ पर एन एस में आ रहे हैं तो यहाँ पर आप लोगों को ये यू एस डी फोक देखने को मिलेगा जो कि आप देख सकते हैं कहीं काफ़ी हद तक ये इसको गार्ड कर रखी है, ठीक है। आप देख सकते हैं Dual Channel ABS की ब्रांडिंग भी कंपनी ने यहाँ पर की है। तो यहाँ पर खासा डिफरेंस है दोस्तों। इनफैक्ट जब आप चला के देखेंगे ना तो चलाते वक्त भी यहाँ पर एन एस की जो हैंडलिंग है ना, फ्रंट सस्पेंशन की वजह से आप लोगों को थोड़ी सी और ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिलती है। बाकी एन की भी अच्छी है, लेकिन ज़्यादा कॉन्फिडेंस अगर आप देखेंगे तो आप लोग को यहाँ पर because of front USD suspension यहाँ पर आप लोग को और बेहतर देखने को मिल जाएगी। तो फ्रंट जो व्यू था दोस्तों मैंने आप लोग को दोनों ही यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया है। अब बात करते हैं भाई यहाँ पर इंजन के बारे में। यहाँ पर अगर आप एन में आ रहे हैं दोस्तों 164.82 cc SOHC two valve air oil cool fuel injected engine आप लोगों को मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, और पावर फिगर्स अगर आप लोग देख रहे हैं सिक्सटीन पी एस की मैक्स पावर और 14.65 न्यूटन मीटर तक की मैक्स टॉर्क आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे। बाकी टॉर्क ऑन डिमांड मतलब कोई सा भी रेफरेंस हो आप लोगों को, पावर की कमी वगैरह, ये जो सारी चीज़ें दोस्तों ये आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल देखने में मिलेगा। ऐसा कोई टेक्नोलॉजी आप एन एस में नहीं देख पाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को जो किक स्टार्ट है वो कंपनी यहाँ पर प्रोवाइड नहीं करा है, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो इंजन काउल है इसकी जो फिट एंड फिनिश है काफ़ी अच्छी और काफ़ी तगड़ी है, इसकी जो फाइबर दी गई है यहाँ पर। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर इंजन के बारे में जो कि यहाँ पर आप लोगों को एन एस में देखने को मिल रहा है। एक चीज़ आप देख लीजिए दोस्तों, सबसे पहला तो यह है कि भाई यहाँ पर आपको किक मिल रहा है। दूसरी बात यह है यहाँ पर आप लोगों को डिजिटल ट्विन स्पार्क इग्निशन, ये जो चीज़ है आप लोगों को अभी भी यहाँ पर एन एस में देखने को मिल रहा है, जो कि हाल ही में कंपनी ने यहाँ पर एन से हटा दिया है, ठीक है। इंजन में अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर 160.3 cc SOHC four valve air oil cool fuel injected engine आप लोगों को मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, ऑयल कूलिंग दोनों में ही है। बाकी यहाँ पर आप लोगों को फोर वाल्व मिल रही है, एन में आप लोगों को टू वाल्व देखने को मिल रहा है। पावर फिगर्स में भी थोड़ा सा डिफरेंस है, यहाँ पर आप लोगों को 17.2 पी एस मिल रही है, मतलब 1.2 पी एस यहाँ पर ज़्यादा है। बाकी अगर आप लोग टॉप फिगर देख रहे हैं काफ़ी हद तक सेम है, यहाँ पर 14.6 न्यूटन मीटर मिल रही है, एन में आप लोगों को यहाँ पर 14.65 न्यूटन मीटर मिल रहा था, तो 0.05 न्यूटन मीटर डिफरेंट है, तो वो बहुत ज़्यादा मैटर यहाँ पर नहीं करेगी, ठीक है। लेकिन दोस्तों एक चीज़ है, अगर आप लोग यहाँ पर एन, एन एस में देख रहे हैं तो यहाँ पर आप लोगों को जो पेरीमीटर फ्रेम है ये आप लोगों को खास चीज़ देखने में मिलती है, जिसकी वजह से आप कह सकते हैं कि कॉर्नरिंग वगैरह या फिर हाई स्पीड में आप लोगों को जो स्टेबिलिटी है वो काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलता है, उसमें पेरीमीटर फ्रेम जो है काफ़ी सहायता करती है।
बाकी यहाँ पर अगर आप लोग देख रहे हैं दोस्तों तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो फिट एंड फिनिश है इंजन काउल की, ये भी आप लोगों को काफ़ी अच्छी ही यहाँ पर देखने में मिल जाती है। अब दोस्तों रियर सेक्शन में चलते हैं। आप देख सकते हैं दोनों ही बाइकों के पास यहाँ पर जो अंडर बिल एग्जॉस्ट है वो आप लोगों को मिलता है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर N160 की जो एग्जॉस्ट साउंड है वो आप लोग सबसे पहले सुन लीजिए। तो ये आवाज़ था दोस्तों N160 का। अब मैं आप लोगों को ले चलता हूँ NS160 पे और इसकी जो आवाज़ है दोस्तों वो भी आप लोग सुन लीजिए। ये दोस्तों आवाज़ आप लोगों ने यहाँ पर NS160 की भी सुन ली है। अब मैं आप लोगों पर कंप्लीटली छोड़ता हूँ, आप लोग बताइए कि दोनों में से किसकी ज़्यादा आप लोगों को बेसियर सेंस वाली लगती है। बिल्कुल नीचे कमेंट पे लिखना ना भूलिएगा दोस्तों। अब दोनों ही बाइक की दोस्तों यहाँ पर की जो है इसको दोबारा यहाँ पर ऑन करता है ताकि रियर सेक्शन के बारे में बात कर सके। बाकी आप देख सकते हैं दोस्तों फ़ायदा नहीं है, आप कोई सा भी बाइक अगर आप इसकी इग्निशन ऑन नहीं कर रहे हैं तो दोनों ही यहाँ पर जो टेल लैंप है वो आप लोग को जलती भी नहीं दिखेगी। बाकी एन से यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्रिस्टलाइन फॉर्म की ये जो एलईडी टेल लैंप है वो आप लोगों को यहाँ पर मिल रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर बर्ड टर्न सिग्नल जैसे सामने में आपको मिल रहा था नंबर प्लेट लगाने की जगह, देन यहाँ पर छोटी सी टेल टाइडी, देन यहाँ पर रिफ्लेक्टर, और अगर आप इग्निशन ऑन करते हैं तो ये नंबर प्लेट को एलुमिनेट करने के लिए ऊपर यहाँ पर आपको लाइट जलती हुई दिखेगी। अब दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पर आ रहे हैं NS160 में तो थोड़ा सा डिफरेंस है। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं टेल लैंप में तो डिफरेंस है ही, ठीक है, ये ये भी आपको एलईडी ही मिलेगी और टर्न सिग्नल फ्रंट की तरह आप लोगों को मिल रही है। बाकी दोनों में ही आप लोगों को सेमी फ्लेक्सिबल टर्न इंडिकेटर जो है वो यहाँ पर मिल रहा है। लेकिन खास बात क्या है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेटालिक जो टेल टाइडी है आप लोगों को यहाँ पर एक्स्ट्रा देखने में मिलता है, जिसकी वजह से आप कह सकते हैं इसकी खूबसूरती और बढ़ती है। बाकी रिफ्लेक्टर आप लोगों को यहाँ पर रियर में और आप देख सकते हैं इस साइड भी आप लोगों को बिल्कुल देखने में मिल जाता है। यहाँ पर नंबर प्लेट लगाने की जगह, और अगर आप इग्निशन को ऑन कर रखें तो यहाँ पर आप लोगों को लाइट भी जलती हुई दिखेगी जो यहाँ पर ये नंबर प्लेट को इल्यूमिनेट करेगी, ठीक है। अब अगर आप रियर में देख रहे हैं दोस्तों तो दोनों में ही आप लोगों को ये जो टायर अगर है ये आप लोगों को मिलता है। बाकी डिज़ाइन वाइज अगर आप लोग देख रहे हैं तो दोनों में डिफरेंस है, लेकिन अगर आप क्वालिटी देख रहे हैं दोस्तों तो दोनों में ही आप लोगों को काफ़ी तगड़ी यहाँ पर मिले। बाकी मैं तो कह सकता हूँ कि एन में मुझे थोड़ी सी बेहतर ही लग रही है, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं टायर के बारे में, जो कि दोनों में आप लोगों को बिल्कुल सेम मिलता है। दोनों में ही आप लोगों को 130 बाई 70 सेक्शन की जो टायर है ये यहाँ पर देखने में मिल जाएगी विथ 17 इंचेस ऑफ एलॉय व्हील। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग देख रहे हैं तो दोनों में ही, चाहे एन हो चाहे एन एस हो, आप लोगों को चीज़ें बिल्कुल सेम ही देखने में मिल रही है। बस एक चीज़ डिफरेंट है, अगर आप लोग यहाँ पर टायर की ट्रेड पैटर्न देख रहे हैं तो ये एन एस और ये एन में आप लोगों को थोड़ी सी डिफरेंस देखने को मिलेगी। बाकी चलाते वक्त इसकी वजह से आप लोगों को बहुत ज़्यादा कोई फ़र्क समझ में नहीं आने वाला है। अब दोस्तों अगर आप ब्रेकिंग देख रहे हैं तो वो भी आप लोगों को दोनों ही बाइक में बिल्कुल ही सेम मिलेगी, जो कि है 230 एमएम की, और ये जो ABS की रिंग है ये भी आप लोग यहाँ पर दोनों ही बाइक में बिल्कुल सेम तरीके से देख पाएंगे। साथ ही अगर आप लोग सस्पेंशन देख रहे हैं दोस्तों तो दोनों ही बाइक में आप लोगों को सेम जो एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन है ये यहाँ पर देखने में मिल जाता है। अब दोस्तों अगर मैं आप लोगों को दोनों ही बाइक की थोड़ी सी लेफ्ट पोर्शन के बारे में बताऊं तो आप देख सकते हैं अगर आप एन में आ रहे हैं तो यहाँ पर भी आप लोगों को ये जो साड़ी गार्ड है ये यहाँ पर देखने में मिल रहा है, जो कि काफ़ी तगड़ी वाली है, लेकिन लेडीज फुटरेस्ट आप लोगों को यहाँ पर नहीं मिलेगा, जो आप लोग को अलग से इंस्टॉल करवाना होगा।
बॉक्स स्विंग का मैंने आपको पहले ही बताया है, यहाँ पर आप लोगों को मेन स्टैंड, साइड स्टैंड दोनों ही मिलेगा और साइड स्टैंड इंजन कटाव सेंसर भी आप लोगों को यहाँ पर N160 में देखने में मिल रहा है। बाकी अगर आप लोग NS में आ रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर भी चीज़ें आप काफ़ी हद तक सेम ही देख पाएंगे। बाकी यहाँ पर जो साड़ी गार्ड है ये आपको थोड़ी सी छोटी देखने को मिलेगी। साइड स्टैंड, मेन स्टैंड आप लोगों को दोनों ही यहाँ पर देखने में मिल रहा है और दोनों ही चीज़ और जो यहाँ पर खास है दोस्तों सेम है, वो है ये आप देख सकते हैं ओपन चेन सिस्टम, ये भी आप लोगों को दोनों ही बाइक में बिल्कुल सेम देखने को मिल रहा है। तो आप लोगों को दोनों ही बाइक में जो चेन है उसको थोड़ा सा क्लीन ल्यूब करके रखना पड़ेगा ताकि परफॉर्मेंस और लाइफ दोनों ही आप लोगों को यहाँ पर दोनों ही बाइक में से सेम मिल सके, मतलब अच्छी मिल सके दोस्तों। अब अगर मैं आप लोगों को बताऊँ यहाँ पर गियर के बारे में दोस्तों, तो दोनों ही बाइक में आप लोगों को जो फाइव स्पीड गियर बॉक्स है वो मिल जाएगा, वन डाउन एंड फोर अप। अब अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो यहाँ पर सीट हाइट की अगर बात की जाए तो डेफिनेटली अगर आप एनएस में देख रहे हैं तो यहाँ पर 805 एमएम तक की आप लोगों को सीट हाइट देखने को मिलेगी, लेकिन जब आप एन में जा रहे हैं दोस्तों तो यहाँ पर आप लोगों को 795 एमएम की सीट हाइट देखने को मिल जाती है। बाकी अगर आप लोग कुशनिंग वगैरह देख रहे हैं दोस्तों तो दोनों ही बाइक में आप लोगों को काफ़ी हद तक सेम मिलेगी। और अगर आप सीट की स्पेस देख रहे हैं दोस्तों तो ये भी दोनों ही बाइक में आप लोगों को काफ़ी स्पेशियस मिलता है, चाहे आप राइडर हैं चाहे आप पिलियन हैं, आप लोगों के लिए अगर आप लॉन्ग राइड्स भी प्लान कर रहे हैं तो आप लोगों को प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अब मैं आप लोग आप लोगों को बताऊं अबाउट the grab handle, तो ये भी आप लोगों को दोनों ही बाइक में काफ़ी स्टाइलिश और स्प्लिट वाली यहाँ पर देखने में मिल जाएगी। अगर आपकी हाइट अराउंड फाइव फोर तक की भी है दोस्तों, एनएस को मैनेज करने में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन अगर आपकी हाइट अराउंड फाइव टू तक की भी है तो आप यहाँ पर N160 को आराम से मैनेज कर पाएंगे, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। टैंक की जहाँ तक बात है दोस्तों, एनएस में आप लोगों को यहाँ पर बारह लीटर की मिलती है, एन में आप लोगों को यहाँ पर चौदह लीटर का मिलेगा। लेकिन एक फ़र्क है, अगर आप टैंक देख रहे हैं तो ये फाइबर की है दोस्तों, टैंक फाइबर की नहीं, ये टैंक गार्ड है, ठीक है, मतलब आप कह सकते हैं कि टैंक कवर है। अंदर एक्चुअली में जो टैंक है वो आप लोग को मेटल की मिलेगी, बारह लीटर की आपको मिल जाएगी। साथ ही आप देख सकते हैं ई ट्वेंटी की स्टिकरिंग जो है ये भी आप लोगों को दोनों ही बाइक में मिलेगा। और पल्सर की यहाँ पर ये जो ब्रांडिंग है दोस्तों ये भी आप लोगों को यहाँ पर एनएस में कुछ इस तरीके से मिल रही है और एन में आप लोगों को कुछ इस तरीके से मिल रही है। बाकी यहाँ पर दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अब यहाँ पर जब आप आ रहे हैं चौदह लीटर की, यहाँ पर ये आप लोगों को एग्जैक्टली मेटालिक टैंक ही मिल रहा है। बाकी अगर आप लोग यहाँ पर ये काउल वगैरह की अगर आप फिनिश देखते हैं दोस्तों, अगर आप क्वालिटी देखते हैं तो दोनों में ही आप लोगों को फाइबर जो है वो भी काफ़ी अच्छी ही देखने में मिल रही है। अब जहां तक बात है दोस्तों ये ई ट्वेंटी की, तो मैं आप लोगों को बता दूं दोनों ही बाइक को ओ बी डी टू की जो अपडेट है ये यहाँ पर मिली हुई है। और इसके साथ आप ये भी कह सकते हैं कि ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल और एटी परसेंट पेट्रोल से बनने वाली फ्लेक्स फ्यूल से भी अगर आप दोनों में से कोई भी बाइक को रन कर रहे हैं तो ये जो इंजन है आराम से रन कर जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी नॉर्मल जो पेट्रोल मिल रहा है मार्केट में अभी उससे भी आप इस बाइक को आराम से रन कर सकते हैं। वैसे दोस्तों अगर कहा जाए तो कोलकाता में ई ट्वेंटी फ्यूल मिलना ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। आपके शहर में अगर मिल रहा है दोस्तों तो प्लीज़ नीचे कमेंट पर लिखकर इसको आप बता सकते हैं। माइलेज की जहाँ तक बात है दोस्तों, एनएस में अगर आप देख रहे हैं चालीस बयालीस तक की आप माइलेज एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन जब आप यहाँ पर N160 में आ रहे हैं तो कंपनी के हिसाब से भी अगर देखा जाए तो 45 किलोमीटर तक की आप यहाँ पर माइलेज एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दोनों में से कोई भी बाइक अगर आप चला रहे हैं, आपका क्या एक्सपीरियंस है विद द माइलेज, प्लीज़ नीचे इसको मेंशन करना मत भूलिएगा कमेंट बॉक्स में। और वहीं अगर ग्राउंड क्लियरेंस देखा जाए दोस्तों, यहाँ पर एन के पास 165 एमएम की है, लेकिन जब आप एनएस में जा रहे हैं तो 170 है, तो वहाँ पर एनएस को थोड़ी सी एक्स्ट्रा एज मिल रही है। साथ ही दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पर वेट देख रहे हैं तो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है। एनएस में आप लोगों को 152 किलोग्राम की मिलेगी, लेकिन जब आप एन में आएंगे तो यहाँ पर पहले जो सिंगल चैनल थी वहाँ पर 152 थी, लेकिन वो अभी डिसकंटिन्यू हो चुकी है। अभी आपको सिर्फ Dual Channel ही मिलेगा। इसकी वेट आप लोगों को 154 किलोग्राम की मिलेगी, तो जस्ट 2 किलोग्राम का यहाँ पर फर्क है। लेकिन दोस्तों एक चीज़ मैं यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहूँगा, अगर आप लोग टॉप एंड परफॉर्मेंस देख रहे हैं ना, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर अभी जो DTSi हटी है इसके बाद कहीं ना कहीं इसकी जो इनिशियल परफॉर्मेंस है वो भी आप लोगों को एन में थोड़ी सी बेहतर ही देखने में मिल रही है। बाय the way ये मेरा एक्सपीरियंस है दोस्तों, अगर आप लोगों ने भी ऑलरेडी चलाया हुआ है एन की No DTSi वाली वर्जन तो बिल्कुल आप नीचे कमेंट पर लिख के बताइएगा कि आप लोगों का क्या एक्सपीरियंस है। मैं एक और चीज़ आप लोगों को कहना चाहूँगा दोस्तों कि भले ही आप लोगों को यहाँ पर पावर फिगर थोड़ी सी कम दिखे, लेकिन अगर आप टॉप एंड परफॉर्मेंस देख रहे हैं तो एनएस में आप लोगों को 170 पे जाकर लिमिटर यहाँ पर हिट कर जाते हैं, लेकिन अगर आप यहाँ पर एन में देखते हैं तो 127 प्लस तक भी ये जो बाइक है जाने में केपेबल है, ठीक है। बाकी दोस्तों आगे यहाँ पर इसकी जो और चीज़ है उसके बारे में हम बात करते हैं। अब अगर आप इसकी हैंडल बार देखते हैं दोस्तों तो एनएस में आप लोगों को डेफिनेटली जो क्लिप ऑन हैंडल बार है वो यहाँ पर आपको देखने में मिल जाएगा, ठीक है। और हैंडल बार की क्वालिटी अगर आप देख रहे हैं दोस्तों नो डाउट काफ़ी बढ़िया है। Then यहाँ पर ये जो क्लच आप देख रहे हैं ये मिड साइड पर है, लेकिन जब आप यहाँ पर एन में देखते हैं तो ये आप लोगों को काफ़ी सॉफ्ट महसूस होती है when compare to NS. अब यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं दोस्तों तो आप लोगों को ये पास लाइट का स्विच मिल रहा है, high beam, low beam, turn indicators और हॉर्न ठीक ठाक है दोस्तों, बहुत ज़्यादा लाउड है नहीं कहूँगा। ये आप लोगों को जो इंजन किल स्विच है वो मिल रहा है और नीचे इंजन ऑन करने का स्विच, बाकी एग्जॉस्ट साउंड मैंने आप लोगों को ऑलरेडी सुना दिया है। अब जब आप यहाँ पर मीटर कंसोल में आ रहे हैं तो कुछ ही दिनों पहले कंपनी ने यहाँ पर जो गियर पोजीशन सेंसर है इसका अपडेट कंपनी ने दिया था। एक बार इसको ऑफ करके ऑन करते हैं, पूरा एक बार स्वाइप भरती है, ये आरपीएम जो मीटर है। Then neutral position sensor, then यहाँ पर जो बैटरी इंडिकेटर है, then engine malfunction light वो आप लोग को दिख रहा है, फ्यूल का सेंसर दिख रहा है, गियर पोजीशन सेंसर है, स्टैंड गिरी हुई है साइड स्टैंड तो वो भी आप लोग को यहाँ पर दिखा रही है। Then यहाँ पर आप लोगों को जो ओडोमीटर है वो आप लोगों को दिख जाएगी, स्पीडोमीटर जो है वो भी आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा है। Then यहाँ पर अगर आप मोड का बटन इस्तेमाल करते हैं तो देख सकते हैं ट्रिप वन, ट्रिप टू, then आप लोगों को यहाँ पर जो डिस्टेंस टू एम्प्टी है वो भी दिखा देगी। बाकी अगर आप ट्रिप वन में यहाँ पर जा रहे हैं, पर मैं दोबारा आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहूँगा, ट्रिप वन में अगर आप जा रहे हैं, सेट का बटन अगर आप दबा इस्तेमाल करते हैं तो एवरेज फ्यूल इकोनॉमी ये सारी चीज़ें भी आप लोग को यहाँ पर ये दिखा देगी, ठीक है। और मोड और सेट का दो बटन तो यहाँ पर है ही, और आरपीएम शिफ्ट लाइट के लिए यहाँ पर ये चीज़ आपको मिल रही है। अब अगर आप लोग दोस्तों यहाँ पर एनएस में हट के अगर आप एन में आ रहे हैं तो हैंडल बार यहाँ पर भी आपको नॉर-, मतलब नॉर्मल मिल रही है, जो कि यहाँ पर क्लिप ऑन थी। अब यहाँ पर भी हैंडल बार की जो क्वालिटी है काफ़ी सही है, लेकिन ये थोड़ी डिफरेंट है। यहाँ पर आप लोगों को पास लाइट का स्विच मिलेगा, या high beam, low beam, turn indicators, horn यहाँ पर लाउड है। राइट साइड में अगर आप आ रहे हैं तो इंजन किल स्विच है, और मैंने आपको ऑलरेडी बताया है यहाँ पर प्रोजेक्टर को ऑन ऑफ करने के लिए स्विच आपको मिलता है। नीचे इंजन ऑन करने का स्विच, बाकी एग्जॉस्ट साउंड भी मैंने आप लोग को ऑलरेडी सुना दिया है। अब दोस्तों खास बात यह है कि यहाँ पर आप लोगों को मोबाइल चार्जिंग पोर्ट मिल रहा है जो एनएस में नहीं है। अब यहाँ पर मीटर कंसोल भी थोड़ी खास है, बेजललेस या फिर आप कह सकते हैं इन्फिनिटी मीटर कंसोल आपको मिल रहा है। ये चीज़ सेम है दोनों ही बाइक में। आप लोगों को ये जो पूरा एक बार ये स्वाइप भरती है, ये एनालॉग टैकोमीटर ये आप लोगों को मिलता है, साइड स्टैंड गिरी हुई है तो वो साइन यहाँ पर शो कर रही है, battery indicator, engine malfunction light, then अगर आप टर्न सिग्नल्स वगैरह इस्तेमाल करते हैं वो दिख जाएगी। Then अगर आप साइड, अगर आप यहाँ पर आ, मतलब फ्लैश लाइट का इस्तेमाल करते हैं तो वो आप लोगों को दिख जाएगी, पास लाइट दोस्तों। और यहाँ पर आप लोगों को जो गियर पोजीशन सेंसर है वो मिल रहा है, स्पीडोमीटर आप लोग को मिल रहा है, एबीएस का sensor, RPM shift light, then neutral position sensor, distance to empty, then यहाँ पर आप लोगों को ये जो fuel gauge fuel gauge meter है ये आपको दिख रहा है। टाइम आप लोग को यहाँ पर चीज़ एक्स्ट्रा यहाँ पर देखने में मिलेगा। Then अगर आप लोग यहाँ पर मोड का बटन इस्तेमाल करते हैं तो चीज़ें आप लोगों को कुछ और भी यहाँ पर दिख जाएगी, जैसे कि ये ओडोमीटर है। Then trip one में अगर आप यहाँ पर ये सेट का बटन इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर भी दोस्तों आप लोगों को जो एवरेज फ्यूल इकोनॉमी है ये चीज़ यहाँ पर देखने में मिल जाएगा। ट्रिप टू के लिए भी सेम ही है, ये चीज़ आप लोगों को यहाँ पर भी देखने में मिल रहा था। और जहाँ तक बात है दोस्तों ये मिरर्स की, तो दोनों ही बाइक में आप लोगों को काफ़ी अच्छी खासी जो व्यू है रियर की वो भी देखने में मिल ही जाएगी। तो दोस्तों दोनों ही बाइक के बारे में हम लोगों ने यहाँ पर कंप्लीट चीज़ें देख लिया कि भाई कौन सा क्या चीज़ आप लोग को मिल रहा है नहीं मिल रहा है। अब अगर आप प्राइस में देख रहे हैं दोस्तों तो यहाँ पर भी खासा डिफरेंस है। अगर आप लोग N one sixty देख रहे हैं तो अप्रॉक्सीमेटली ये आप लोगों को वन लाख फिफ्टी नाइन थाउजेंड तक में देखने को मिलेगा। लेकिन जब आप यहाँ पर एन एस वन सिक्सटी देख रहे हैं तो ये आप लोगों को अप्रॉक्सीमेटली one lakh sixty nine thousand तक में देखने को मिल रहा है। बाकी एग्जैक्ट प्राइस आप लोगों ने यहाँ पर देख लिया। अब सत्यवचन की घड़ी में ये मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा दोस्तों, देखिए अगर आपको एन एस की ये जो लुक है अगर आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि आप लोगों को हैंडलिंग थोड़ी सी और बेहतर चाहिए, ठीक है, क्योंकि पेरीमीटर फ्रेम लगी है, then अभी यूएसडी का अपडेट मिल गया है, साथ ही आप लोगों को जो मतलब आप कह सकते हैं कि Dual Channel ABS safety भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा प्यारी है। लेकिन सबसे बड़ा बात यह कि आपको एन एस की जो लुक है, इसकी जो फील है, इसकी जो हैंडलिंग है वो आप लोग को अच्छी लगती है और माइलेज आप चालीस बयालीस तक में खुश हैं तो आप दोस्तों यहाँ पर एन एस वन सिक्सटी बिल्कुल खरीद सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर ठीक है, मैं मानता हूँ कि यहाँ पर पावर कम है, लेकिन मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि टॉप एंड परफॉर्मेंस यहाँ पर आप लोगों को थोड़ी सी बेहतर मिलेगी, तो आप लोगों को टॉप एंड अगर थोड़ी सी और बेहतर चाहिए थी। बाकी यहाँ पर अगर आप लोगों को ये हेलोजन सेट के अगर आप लोगों को यहाँ पर ये एलईडी अगर प्रोजेक्टर चाहिए था, then आप लोगों को अगर Dual Channel ABS चाहिए, सिटी राइड्स के लिए थोड़ी सी आप लोगों को कंफर्टेबल सीट चाहिए, ठीक है, माइलेज भी आप लोगों को पैंतालीस किलोमीटर तक की चाहिए थी। अगर आप, आप लोगों को इसकी मीटर कंसोल और इसकी जो लुक है अगर आप लोगों को ये पसंद आ रही है दोस्तों, तो मेरे ख्याल से ये भी आप लोगों को उतनी ही अच्छी परफॉर्मेंस निकाल कर दे सकती है। हाँ, हैंडलिंग के मामले में क्योंकि यहाँ पर एन एस के पास यूएसडी है तो आप लोगों को थोड़ी सी बेहतर हैंडलिंग ये निकाल कर देगी। तो दोस्तों ये मैंने आप लोगों को कंप्लीटली कंपैरिजन में बता दिया कि चीज़ें आप लोगों को कौन सी बाइक क्या प्रोवाइड करा सकती है। बाकी दोस्तों देखिए, आपको अपना प्रायोरिटी सेट करना होगा कि आप लोगों को क्या चीज़ें चाहिए बाइक में। जो जो मैंने आप लोगों को जिस बाइक में कही है अभी, अगर वो चीज़ आप लोगों को मिल रही है उस बाइक में तो आप वो बाइक बिल्कुल सिलेक्ट कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई बाइक एक दूसरे से बेहतर है एक दूसरे से खराब है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो दोस्तों ये था मेरा कंपैरिजन, मेरा verdict about 2024 Bajaj Pulsar N160 and Bajaj Pulsar NS160। आप लोग बिल्कुल बताइएगा दोनों में से आप लोग कौन सा खरीदना ज़्यादा पसंद करेंगे। आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। बहुत जल्द मिलेंगे इसी तरीके के एक नए वीडियो में एक नए बाइक स्कूटर के साथ। Till then ride safe and जय हिंद।